हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे आपकी जो एसएस की न्यू बुक आई है क्लास सिक्स की, उसका chapter number one, locating places on the earth. Earth पे जो है अलग अलग प्लेसेस को लोकेट करना, तो ये हम कहाँ पर करते हैं? मैप पे करते हैं, ग्लोब पे करते हैं, वो सब चीज़ें होती हैं। सो, इसी के बारे में आपका पूरा चैप्टर होने वाला है कि किस तरह से लोकेट करते हैं, टाइम कैसे है, या वो सब चीज़ें, मैप किस किस टाइप के होते हैं, क्या होते हैं। First, the globe of the earth stand in space made up of water, earth, fire and air and it's spherical. तो कैसा होता है? स्फेरिकल होता है। और जो ग्लोब क्या है, एक तरह से आपका जो अर्थ है उसकी पूरी स्फेरिकल फिगर होती है, उसमें सब चीज़ें आपको दिखेंगी, पानी भी होगा उसमें, स्पेस भी दिखाई देगा, अर्थ मतलब जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, वो सब उसमें होगा। It is surrounded by all creatures terrestrial as well as aquatic, और इसके अंदर सारे जो है क्रिएचर्स होते हैं जो भी अर्थ पे रहते हैं। ये किसने बोला है? आर्यभट्टा ने। कब? आर्यभट्टा किस टाइम पे थे? जो कॉमन एरा था उससे लगभग 500 ईयर्स। नाउ द क्वेश्चंस क्या आते हैं आपके important. What is a map? Map है क्या है? How do we use it? और हम इसे यूज़ कैसे कर सकते हैं? What are its main component? इसके मेन कंपोनेंट्स क्या हैं? ये आपके क्वेश्चन आंसर रहेंगे यहाँ पर। What are the coordinates? Coordinates क्या है? How can latitude and longitude be use to mark any location on the earth? और लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड कैसे यूज़ होती हैं अर्थ पे, या मतलब जब हम बना रहे होते हैं ग्लोब को, तो उसमें ये लाइंस आपको दिखने को मिलेंगी, ऐसे भी होंगी और ऐसे भी। तो ये कैसे हेल्प करती है अर्थ के हर एक प्लेस को मार्क करने के लिए। How are local time and standard time related to longitude? और जो आपका standard time and local time है वो लॉन्गिट्यूड से कैसे कनेक्टेड है, रिलेटेड है, उन दोनों का रिलेशन क्या है आपस में। सो, ये सब हम इस पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। So imagine that you are visiting a city for the first time. अब आपको इमेजिन करना है कि आप किसी जगह पर पहली बार जा रहे हैं। How would you find the place you want to visit? अब आप उस जगह को कैसे ढूंढोगे जहाँ पर आप जा रहे हो? आपको स्पेशली कहीं पर कोई प्लेस में गए, सिटी में गए, उस सिटी में आपको एक पर्टिकुलर प्लेस पर जाना है, तो वो चीज़ आप कैसे ढूंढोगे? सो, दो तरीके हो सकते हैं। You might ask a local person for help, आप किसी से पूछ सकते हो इंसान से कि कहाँ पर है वो प्लेस। और you might look at the map of the city, या फिर आप क्या करेंगे, उस सिटी का मैप आप खोलेंगे, देखेंगे कि कहाँ पर वो प्लेस है। In previous grades you learn a little about maps and in this chapter we will study them in more detail. पहले के जो ग्रेड्स हैं आप, यानी कि फिफ्थ क्लास में, फोर्थ क्लास में आपने थोड़ा बहुत मैप के बारे में पढ़ा होगा। अब इस चैप्टर में हम डिटेल से उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। Now let us play a game. तो यहाँ बोल रहे हैं कि चलो एक गेम खेलते हैं। Examining the map of this small city. ये देखो एक मैप दिया है, किसका है? एक छोटी सी सिटी का।
फिगर है 1.1 imagine that you just got off a train at the railway station. आप जो है रेलवे स्टेशन से जस्ट उतरे हो ट्रेन से, ठीक है। जैसे ये ट्रेन आ रही है, रेलवे स्टेशन का है यहाँ पर, तो आप अभी उतरे हो ट्रेन से, ठीक है। And you want to visit the bank marked on the map, और आप कहाँ जाना चाहते हो, बैंक में जाना चाहते हो जहाँ पर बैंक है। अभी रेलवे स्टेशन से उतरते ही आपको कहाँ जाना है, बैंक में। Okay, now which ways would you go, आप कौन से रास्ते से जाओगे। Are there other possible ways, क्या दूसरे वेज भी हैं, दूसरे रास्ता भी है जहाँ से आप जा सकते हो। Now can you locate the public garden, the school and the museum, क्या आप इनको भी लोकेट कर सकते हो। If you wanted to proceed from the bank to the market, अगर बैंक से आपको मार्केट जाना है, so which way will you go, तो कौन से रास्ते से जाओगे। This is where a map comes in handy. So इसीलिए जो है मैप हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अभी आप रेलवे स्टेशन से आए, ठीक है, रेलवे स्टेशन से आपको कहाँ जाना है, बैंक में, तो आप ये वाला रास्ता ले सकते हो, यहाँ से आप क्या पहुँच जाओगे बैंक में। इन्होंने बोला दूसरा वे क्या हो सकता है, दूसरा इस तरह से भी हम जा सकते हैं, यहाँ से होते हुए इधर भी जा सकते हैं, दूसरा या फिर हॉस्पिटल से होते हुए यहाँ जा सकते हैं। अब देखो ये चीज़ें जो यहाँ पर दिखाई है इसका मतलब ये नहीं कि ये जस्ट रोड के ऊपर है, यानी कि रोड से कहीं ना कहीं साइड में होंगी, तो रोड तो वहाँ से जाएगा ही, तो रोड से आप उधर जा सकते हैं। देन आपको क्या यहाँ पर करना था, पब्लिक गार्डन, तो पब्लिक गार्डन कहाँ है यहाँ पर, सो ये रहा गार्डन, ठीक है। उसके बाद में क्या दिखाना है हमें, स्कूल, ये रहा आपका स्कूल एंड म्यूज़ियम, ये रहा आपका म्यूज़ियम। देन इन्होंने बोला था कि बैंक से आपको जाना है मार्केट में, सो ये है बैंक, बैंक से आपको जाना है मार्केट, तो ये रही आपकी मार्केट और यहाँ से इस रास्ते से आप ईजिली आ सकते हो, ठीक है। सो ये इन्होंने पूछा था। और देखो अब हेल्प कितनी हुई हमारी, हमें पता है कि रेलवे स्टेशन से हम यहाँ जाएंगे, हॉस्पिटल आएगा, हॉस्पिटल से देन हम इस रोड से जाएंगे तो we can go to the bank. अगर यहाँ से नहीं जाना तो हम हॉस्पिटल से और सीधा ले सकते हैं, सीधे जाना है। देन नगर पंचायत आएगी, नगर, नगर पंचायत वाला जो रोड है वहाँ से हमें मुड़ना है, then we can go to the bank. So बहुत सारे रास्ते हैं जिससे आप जा सकते हो। Now a map is like a treasure guide. एक मैप क्या होता है, गाइड की तरह होता है। It shows how where, sorry, it shows you where things are and how to get to them. ये क्या करता है, ये हमें दिखाता है कि कहाँ पर आपकी चीज़ें हैं या कहाँ पर आपको जाना है, वो प्लेस कहाँ है, ये चीज़ें हमें वो ईजिली मैप में दिख जाती हैं। Notice the four arrows in the top of the right corner of the map. Four arrows, ये देखो, ये बता रहा है वो, ये क्या कौन से एरो है, क्या है ये। सो ये हैं आपकी डायरेक्शंस, ई से east, west, north and south. So ये चार डायरेक्शन इन्होंने यहाँ पर बताई हैं। सो अब ये डायरेक्शंस का क्या यूज़ होता है मैप में, ये भी हम पढ़ने वाले हैं। सो सबसे पहले अब देख लेते हैं आगे वो क्या बोल रहे हैं।
You will soon see how they point to some specific direction and make maps even more helpful. अब ये क्या है, ये डायरेक्शंस भी आपकी हेल्प करती है मैप में जाने की, आपको कहाँ जाना है। ये डायरेक्शन अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं कि किस तरह मैप को पढ़ने में हमारी हेल्प करते हैं। Now on the map figure in 1.5, 1.1 given on page number 8, एक मार्क करना है आपको हॉस्पिटल को। What is the meaning of the blue coloured area, blue coloured का जो एरिया है उसका मतलब क्या है। And which is farthest from the railway station, railway station से कौन सी चीज़ सबसे दूर है, स्कूल, नगर पंचायत और है पब्लिक गार्डन। सो सबसे पहले तो हम एक हॉस्पिटल को क्या कर देते हैं, मार्क। ठीक है, ये लो, इसको सबको कर देते हैं erase. Now we have to to mark the hospital. So hospital कहाँ है हमारा, ये रहा हमारा हॉस्पिटल। ठीक है, नाउ जो भी ब्लू एरिया है ये वाला, तो ये किसको इंडिकेट कर रहा है, वाटर को। ये लेक हो सकती है, रिवर हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। सो लेक और रिवर। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है विच इज फार्दर अवे, कौन सा दूर है रेलवे स्टेशन से, स्कूल, नगर पंचायत। अब देखो स्कूल यहाँ से है, नगर पंचायत यहाँ पर है। ठीक है, और ये है पब्लिक गार्डन, तो सबसे ज़्यादा दूर क्या हुआ, public garden. So the public garden जो है वो फार्देस्ट है। नेक्स्ट दिया है as a class activity from group of 3 to 4 student each, let each group try to draw a map of your school and some of the street और roads that lead to it and few neighbourhood buildings. At the end compare all the maps and discuss. अब आपको एक मैप ड्रॉ करना है यहाँ पर आपका स्कूल का, जिसमें आसपास बाकी की बिल्डिंग्स भी दिखाई दे रही हो, देन कुछ रोड भी हो जिनसे आपको पता चले कि आपका कहाँ पर है। साथ आपको घर भी ड्रॉ करना है, ये हो गया। देन जो भी आसपास की बिल्डिंग्स है, जैसे कि होटल हो गया या फिर कोई और घर वगैरह हैं आसपास, तो इस तरह से एक ही चिल्ड्रन पार्क हो गया। तो जो भी चीज़ें आपको अपने स्कूल के आसपास दिखती हैं वो सब आपको ड्रॉ करनी है। एंड देन आपको जो है अपने फ्रेंड के साथ उसे मेजर करना है कि आपका और आपके फ्रेंड का क्या सेम है, अगर नहीं है तो क्या-क्या चीज़ें उसमें अलग हैं। तो इस तरह से आपको जो है अपना ये पूरा बनाना है। नाउ आता है important factor, a map and its component. Map और उसके कंपोनेंट्स क्या-क्या हैं। From this simple example we understand that a map is representation और a drawing of some area. तो ये क्या होता है मैप, या तो किसी छोटे से एरिया की ड्राइंग होती है। अब देखो ये एरिया छोटा हो सकता है, बड़ा हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। एक घर का मैप भी हो सकता है, एक स्कूल का मैप भी हो सकता है, और एक सिटी का मैप भी हो सकता है, और एक कंट्री का मैप भी हो सकता है, और वर्ल्ड का मैप भी हो सकता है। यानी कि छोटी सी चीज़ से लेकर बड़ी सी चीज़ कोई भी हो सकती है, हर एक चीज़ का मैप आपको मिल सकता है।
तो मैप का मतलब क्या होता है? रिप्रेजेंटेशन होती है उस जगह की, उस पर्टिकुलर एरिया की। तो उसको रिप्रेजेंट करता है कि इस एरिया में अगर आप जाओगे तो कहाँ पर क्या क्या मिलेगा। It may be a small area, एक छोटा सा एरिया हो सकता है, फॉर एग्जाम्पल अ विलेज और अ टाउन, और एक बिगर एरिया भी हो सकता है योर डिस्ट्रिक्ट और अ स्टेट, और a very large area like India और इवन द होल वर्ल्ड। तो कुछ भी हो सकता है, एक छोटी सा एरिया हो सकता है, एक घर हो सकता है, एक विलेज हो सकता है, टाउन, या फिर आपका स्टेट या डिस्ट्रिक्ट हो सकता है, देन योर कंट्री और द होल वर्ल्ड, कुछ भी हो सकता है उसमें मैप में। In a map you look at the surface as if you are viewing it from the top. Map क्या होता है? मैप का मतलब है कि आप किसी चीज़ को, मतलब एक तरह से आप ये सोच सकते हो कि आप छत पर खड़े हो और बाकी सब चीज़ें नीचे हैं, तो उसी तरह से मैप होता है। मैप को जो है एज अ टॉप, मैप के अकॉर्डिंग आप उसके बिल्कुल ऊपर हैं, देन आप सारी चीज़ों को देख रहे हो, यहाँ से ये है वो है, ठीक है। एन एटलस, एटलस क्या होती है? Is a book of collections of map. Atlas में क्या होंगे आपको बुक्स होती है जिसमें बहुत सारे मैप आपको मिलते हैं, कलेक्शन होता है इसमें बहुत सारे मैप्स का। As you will discover there are several kinds of map. अब आप जो है अलग अलग काइंड्स के मैप देखेंगे। अब ये कौन से होते हैं? फिजिकल मैप। अब ये क्या है? Which mainly shows some natural features such as mountain, ocean and river, जिसमें सिर्फ आपको माउंटेन, ओशन और रिवर के बारे में बताएंगे, तो वो क्या होते हैं आपके फिजिकल मैप्स। और इसके लिए एग्जाम्पल क्या दिया है आपकी इसी टेक्स्ट बुक में है फिगर नंबर 5.2, ठीक है। यानी कि अब देखो 5 का मतलब है आपका चैप्टर, सो चैप्टर 5 और उसमें जो सेकंड फिगर बनी है वो। अगर आपका फर्स्ट चैप्टर है तो हमेशा सारी फिगर 1 पॉइंट से कुछ होंगी, एंड अगर आपका सेकंड चैप्टर है तो सारी फिगर 2 पॉइंट कुछ होंगी। तो इसमें लिखा है 5 पॉइंट, तो मीन्स कौन सी फिगर की बात कर रहे हैं यहाँ पर, चैप्टर नंबर 5 के फिगर की। सो आप टेक्स्ट बुक में उसे, अ, देख लेते हैं और चेक भी कर लेते हैं कि अभी क्या है उसमें, क्या होंगे, सिर्फ आपके माउंटेन, ओशियंस एंड रिवर्स ही होंगे। सो ये जो है आपका इंडिया का फिजिकल मैप है जो उन्होंने देखा कि आपकी जो चैप्टर नंबर 5 है उसमें आपको मिलेगा। यहाँ पर देखो ये आपका फिजिकल मैप हिमालय दिया है, यहाँ पर रिवर्स के बारे में बताया है, यहाँ पर ये रिवर है, ये है, ये सब यहाँ दिया हुआ है। तो ये जब बताते हैं तो ये कौन सी होती है आपकी, आपका, अ, फिजिकल मैप। पॉलिटिकल मैप में क्या होगा, which shows details of countries or state, boundaries, cities, etc. तो इसमें क्या होंगे आपके स्टेट्स, बाउंड्री एंड सिटीज़ के बारे में बताया होगा डिटेल में, बाउंड्रीज वहाँ पर ड्रॉ की होंगी इजीली कि यहाँ से ये वाला स्टेट है, यहाँ से ये स्टेट है, वो सब जो है आपको उसमें देखने को मिल जाएगा। For instance a map of India with all the Indian states, union territories and their capital, जिसमें आपको इंडिया की सारी state, UT, union territories and उनकी कैपिटल देखने को मिले, उसे हम क्या बोलते हैं, पॉलिटिकल मैप। पॉलिटिकल मैप, अब पॉलिटिकल मैप में क्या होता है, आपकी सारी बाउंड्रीज यहाँ दिखाई गई हैं, ठीक है, आपकी स्टेट्स के नाम है, स्टेट के नाम के साथ उनकी जो वहाँ की कैपिटल है वो दिखाई गई है, ठीक है, आपके जो, अ, नेबर कंट्रीज़ हैं वो यहाँ दिखाए गए हैं।
नेपाल, भूटान, बांग्लादेशी नेबर कंट्रीज़ हो गई। देन यहाँ देखो अगरतला, त्रिपुरा, आइजोल, मिजोरम। तो हर एक जो आपकी स्टेट है इंडिया की और यूनियन टेरिटरीज हैं वो सब यहाँ दिखाई जाएंगी, साथ में उनका क्या होगा, बाउंड्रीज शो की जाएंगी। देखो बाउंड्रीज भी यहाँ बनाई गई हैं कि ये जगह यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, बाउंड्रीज भी बनाई गई हैं एंड साथ में वो जगह एंड उनका कैपिटल, दोनों चीज़ें यहाँ दिखाई गई हैं। देन आता है थिएमेटिक मैप्स। अब ये थिएमेटिक मैप्स कौन से होते हैं? With a specific kind of information, ऐसे मैप जिनमें एक ही तरह की इंफॉर्मेशन दी हो। फॉर एग्जांपल, जैसे अगर आपको बताना है कि, अ, कौन से एरिया में जो है कोई भी एक टाइप की, जैसे राइस लगा लो या फिर वीट लगा लो कि वीट सबसे ज़्यादा होती है, तो वो मैप में आपका जो भी मैप होगा उसमें आपको सिर्फ उन जगह को मार्क करना है जहाँ पर वो फसल सबसे ज़्यादा होती है। जैसे कि आपको बोल दिया जाए कि माइनिंग सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, तो आपको सिर्फ उस जगह में वो माइनिंग वाले प्लेस को ही वो करना है कि हाईलाइट करना है, ठीक है। सो इसके लिए जो है उसमें एक स्पेसिफिक, यानी कि आपको बोला जाएगा पर्टिकुलरली कि मुझे सिर्फ इसी इंफॉर्मेशन वाली चीज़ें चाहिए, तो उन्हें हम बोलते हैं थिएमेटिक मैप। अब इसमें फिगर्स है 6.3 यानी कि 6 चैप्टर वाली एंड 8 चैप्टर वाली, तो वो भी हम देख लेते हैं। इस मैप में क्या है, उन्होंने बताया था थेस्टिक मैप जो उन्होंने बोले थे, थेस्टिक मैप कौन से थे जिसमें पर्टिकुलरली एक चीज़ के बारे में बात कर रहे हो। तो यहाँ पर देखो किसके बारे में बात हो रही है, डिफरेंट टाइप ऑफ ग्रेन्स की दूसरी दूसरी जगह पर या किस जगह पर कौन सा ग्रेन मिलता है। जैसे यहाँ राजमा है, राजमा है, वाइट लोबिया, बासमती, मूंग दाल, मसूर दाल, rice, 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 pigeon pea. तो ये इस तरह की चीज़ें जहाँ पर जो मिलती हैं वो ही उन्होंने यहाँ पर क्या किया है, सीरियल्स और pulses from different region of India. तो ये वो मैप हो गया। देन यहाँ भी देखो सारी फसल बता दी, सिसूर, सॉरी फसल नहीं है ये, वो क्या है, फेस्टिवल जो मनाया जाता है, ठीक है, एक ही फेस्टिवल है लेकिन हर जगह पे अलग-अलग नाम से मनाया जाता है। तो ये फेस्टिवल के बारे में बता दिया, खिचड़ी हो गया, बिहू, मकर संक्रांति, उत्तरायण, मकर संक्रांति, और ये क्या है, पौष संक्रांत, मकर संक्रांति, पेड़ा पुंडिया, मकर संक्रामा, ठीक है। तो ये देखो पोंगल, अलग-अलग जगह पर सेम फेस्टिवल को अलग-अलग टाइप से मनाया जाता है, ठीक है। लेकिन साथ में अब इस मैप में हमने क्या देखा कि सिर्फ फेस्टिवल के बारे में बात हो रही है, तो स्पेसिफिक, स्पेसिफिकली जब एक ही चीज़ के बारे में उस मैप में दिखाया जाए, okay. In addition there are some important components of map. इसके साथ ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स भी होते हैं मैप में, जैसे कि डिस्टेंस, डायरेक्शन एंड सिंबल्स। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है मैप में। ये सब जो है इनके बिना आप मैप को पढ़ ही नहीं सकते, आप नहीं फाइंड आउट कर सकते कि क्या है। So you have already experience the first two while navigating the map in the figure 1.1। Let us now define them more precisely. So अभी जो है आपने कुछ चीज़ें वहाँ पर देखी डिस्टेंस से रिलेटेड एंड डायरेक्शन से रिलेटेड कि कहाँ से कैसे जाना है, लेकिन अब उनको थोड़ा और ध्यान से पढ़ते हैं कि और क्या है उसमें।
Have you ever wondered how a huge place can fit into a small piece of paper? अब देखो ये जो हमारा वर्ल्ड है या फिर हमारा घर होता है या फिर कोई भी चीज़, ठीक है, जो बहुत बड़ी है, जैसे आपका विलेज है या आपका टाउन है, सिटी है, वो बहुत बड़ी है, लेकिन आप उसका एक छोटा सा मैप बना देते हैं। तो क्या कभी आपने सोचा कि इतनी बड़ी जगह को इतनी छोटी सी जगह में कैसे बनाया जा सकता है? It is all thanks to the map scale. ये किसकी वजह से होता है? जो आपका स्केल होता है मैप का, उसकी वजह से हम ये कर पाते हैं। Let us back to our map of a small city figure 1.1। So दोबारा से उस मैप पर जाना है, लेकिन पहले पढ़ लेते क्या बोल रहे हैं। Each centimeter on the map as printed here represent a certain distance on the ground. अब ये क्या होता है कि मैप आपका बहुत छोटा सा बना होता है, लेकिन जितना भी डिस्टेंस उसमें बनाया होता है, अगर वहाँ पर वन सेंटीमीटर का कुछ बनाया है, ठीक है, स्पेसिफाई किया जाता है वहाँ पर, अगर वहाँ पर स्पेसिफाई करके अगर डाला गया है वन सेंटीमीटर, सो उसका मतलब अगर आप ग्राउंड पे चेक करोगे तो वो होगा 500 मीटर, ठीक है। ये मैप के अकॉर्डिंग चेंज भी होता रहता है। अब जो ये हमारा ये वाला मैप था, ये क्या था, बहुत छोटा था, ठीक है। सो इसलिए इन्होंने क्या बोला, जो वन सेंटीमीटर, आप अपना स्केल लेकर मेजर भी कर सकते हो कि जैसे ये वन सेंटीमीटर अगर आपका हो रहा है, ठीक है, अगर हम लेकर चलें आ, ये वाला, ठीक है, इतना पोर्शन आपका कितना हो गया, वन सेंटीमीटर। अगर ये आपका वन सेंटीमीटर है, सो डेट्स मीन्स अगर आप ग्राउंड पे जाओगे तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, 500 मीटर के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। जितना छोटा मैप होगा उतना उसका ये रहे, मतलब उसका एरिया जो है, मतलब यहाँ पे जो ये आपका वन सेंटीमीटर वाला पॉइंट है वो क्या हो जाएगा, उतना ही कम होता रहेगा। और जैसे ही आपका एरिया बड़ा हो जाएगा तो वन सेंटीमीटर जो इक्वल टू अगर आप ग्राउंड पे चेक करोगे तो वो ज़्यादा हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पर वन सेंटीमीटर हमारे छोटे वाले मैप में कितना है, 500 मीटर है। Now turn to the map of India. अब आपको जाना है आपका जो चैप्टर नंबर फाइव है उसकी फिगर टू पर, in chapter number five in this text book. The scale is represent represented in the bottom left corner by a ruler with 500 written above its length and kilometre on the side. और फिजिकल मैप। अब यहाँ देखो साइड में इन्होंने डायरेक्शन दी, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, जैसे होता है हमेशा की तरह। अब ये इन्होंने स्केल दिया, यहाँ से आप अपना स्केल मेजर करो कि कितना सेंटीमीटर है वो, तो आप देखोगे 2.5 या 3 सेंटीमीटर के आसपास ये रहेगा। अब अगर आपका स्केल 2.5 सेंटीमीटर है, यहाँ पर आपने कोई चीज़ मेजर की जैसे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, कि ये जो है 2.5 सेंटीमीटर का एरिया है आपके स्केल के अकॉर्डिंग। लेकिन जब आप ग्राउंड में जाओगे और ग्राउंड में देखोगे तो ये एरिया कितना हो जाएगा, 500 किलोमीटर हो जाएगा। ये देखो यहाँ लिखा है ना किलोमीटर।
कि अगर आपके स्केल पर इतना है तो यहाँ से यहाँ तक का एरिया आपको स्केल पे 2.5 सेंटीमीटर या फिर 3 सेंटीमीटर दिखाई दे रहा है, लेकिन जब आप ग्राउंड पे जाएंगे यानी कि उस जगह को कवर करेंगे तो एरिया कितना होगा, 500 किलोमीटर। तो ये एरिया की वो यहाँ पर बात कर रहे थे। इट सिंपली मीन्स, तो अब इसका मतलब क्या है, that this ruler which measures 2.5 centimetre in the printed map, जो प्रिंटेड मैप में 2.5 सेंटीमीटर मेजर कर रहा है, ठीक है, अगर आप ग्राउंड पे जाओगे यानी कि अगर आप उस डिस्टेंस को ग्राउंड पे कवर करते हो, आपने स्केल से मेजर किया तो 2.5 सेंटीमीटर हुआ, लेकिन अगर आप ग्राउंड पे जाओगे तो वो कितना हो जाएगा, 500 किलोमीटर हो जाएगा। अब देखो स्केल तो इतना छोटा सा लग रहा है, लेकिन ग्राउंड पे जाते ही कितना हो गया वो 500 किलोमीटर्स। तो इसी तरह से डिस्टेंस जो है आप मैप में देख सकते हैं। So the actual distance between two, two points represented on the maps depend on the scale that the map is using. तो ये कहाँ पर डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है जो भी डिस्टेंस है, मैप में जो डिस्टेंस दिया है और जो एक्चुअल डिस्टेंस है, उन दोनों का जो बीच का रिलेशनशिप है वो डिपेंड करता है कि उस मैप में स्केल कितने का लिया गया है, कि 1 सेंटीमीटर को उस मैप में कितना लिया गया है। हर एक मैप में जो आपका 1 सेंटीमीटर होगा या 2 सेंटीमीटर होगा या जितना भी दिया होगा उन्होंने, वो अलग-अलग रहेगा, वो वेरी कर, कर सकता है, हर एक मैप का सेम नहीं होता है। Now draw a simple map of your school playground, जैसे पहले था। Let us assume it is a rectangle of 40 metre in length and 30 metre in width. Draw it precisely with your ruler. आपके रूलर से आपको करना है, uh, on a scale of 1 centimetre is equal to 10 metre. तो एक ऐसा ड्रॉ करना है जिसकी लेंथ एंड ब्रेड्थ इतनी रहेगी आपकी, लेकिन आपको अब की बार स्केल का यूज़ करना है जिसमें कि 1 सेंटीमीटर आपका 10 मीटर के अकॉर्डिंग रहे। मतलब अगर आप कोई आपसे पूछे कि ये जगह कितनी दूर है तो आप बता सकते हैं कि आप सेंटीमीटर मेज़र करो, अगर सेंटीमीटर में ये 2 सेंटीमीटर आ रहा है तो अगर आप ग्राउंड में जाओगे तो 20 मीटर हो जाएगा, ठीक है। Now measure the diagonals of the rectangle. अब डायगोनल भी मेजर करने, आपने रेक्टेंगल बनाया था ना ये प्लेग्राउंड, ठीक है। सो नाउ डायगोनली भी आपको मेजर करना है। How many centimetre do you get, तो कितना सेंटीमीटर आया। Using the scale calculate the real length of the playground diagonally. उसके बाद आपको जो है डायगनली आपका जो प्लेग्राउंड है उसकी रियल लेंथ भी पता होनी चाहिए, देन उनको डिवाइड करेंगे एंड देन आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि वो मीटर्स में कितना हो जाएगा एंड आपको स्केल के अकॉर्डिंग कितना वहाँ डालना है। Now let us return to the four arrows. अब आते हैं हम उसके बाद यहाँ पर उन्होंने बोला है कि आपको एक अपने स्कूल के प्लेग्राउंड का मैप तैयार करना है। सो इस तरह से आप कर सकते हैं कि ये प्लेग्राउंड है, प्लेग्राउंड के यहाँ पर जो है एक फील्ड बनाया गया है, अंडर कवर्ड कोर्ट है, लैंड है, ये का जो कोचेस कोर्ट है वो वाला बना है, यहाँ ट्रीज लगे हैं। तो इस तरह से आप अपना जो है एक फील्ड बना सकते हैं।
उन्होंने लेंथ एंड ब्रेथ दी थी, उसके बाद जो है आप जैसे ही आपने लेंथ लिया, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपने ये बनाया है, देन डायगनली आपको चेक करना है कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है। और जब आप ये वाला डिस्टेंस भी चेक कर लेंगे, ठीक है, ये वाला डिस्टेंस जब आप चेक करेंगे देन आपको उसको अपने जो है स्केल के अकॉर्डिंग बताना है कि अगर यहाँ से यहाँ तक जाओगे तो अगर स्केल के पर आपका ये टू सेंटीमीटर आ रहा है तो ग्राउंड में जाओगे तो वो टेन मीटर के आसपास हो जाएगा। तो इस तरह से आपको उसको दिखाना है। फिर से वही फोर एरोज पर जो हमने देखे थे at the top right of the small city map, they point to four directions, वो फोर डायरेक्शन को पॉइंट करते हैं, ठीक है। सबसे ऊपर रहता है आपका नॉर्थ, नॉर्थ के जस्ट अपोजिट यानी कि नीचे होता है साउथ, एंड देन आपका ईस्ट एंड वेस्ट, ये होते हैं। लेकिन यहाँ देखो हमने तो चार ही डायरेक्शन पढ़े थे, यहाँ तो चार और है, ये क्या है? अब देखो नॉर्थ एंड ईस्ट इनके बीच की डायरेक्शन है, ठीक है, इनके जस्ट बीच में एक और डायरेक्शन है, तो इसे क्या बोल दिया, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है तो नॉर्थ ईस्ट, साउथ और ईस्ट के बीच में है तो साउथ ईस्ट, साउथ और वेस्ट के बीच में है तो साउथ वेस्ट, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है तो नॉर्थ वेस्ट। यानी कि उनके बीच के डायरेक्शन भी उन्होंने यहाँ पर क्या की है, स्पेसिफाई की है कि ये डायरेक्शंस भी होती हैं। So these are, uh, so these are called the so these are called the cardinal directions, also cardinal points. इन्हें कार्डिनल डायरेक्शंस भी बोलते हैं और कार्डिनल पॉइंट्स भी बोलते हैं। Other than these intermediate directions are also used, ठीक है। अब ये थी आपकी कार्डिनल, जो आपकी मेन डायरेक्शंस है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ये हैं आपकी कार्डिनल डायरेक्शंस या फिर कार्डिनल पॉइंट, ये चारों, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या किया है, यहाँ पर इन्होंने बोला है इंटरमीडिएट, यानी कि इनके बीच के डायरेक्शंस भी यूज़ की गई हैं। For example north east, north east के लिए क्या हो जाएगा, अब देखो नॉर्थ के लिए हम यूज़ करते हैं एन, ईस्ट के लिए यूज़ करते हैं ई, ठीक है। अब नॉर्थ ईस्ट है तो दोनों का नाम लिख दो एन ई, साउथ के लिए एस यूज़ होता है, ई के लिए ईस्ट, ईस्ट के लिए ई यूज़ होता है तो एस ई, ठीक है। इसी तरह अगर वेस्ट में होगा तो south and west S W, north west N W, ठीक है। इनके मीन्स इनिशियल यूज़ किए जा रहे हैं यहाँ पर। Most map simply have an arrow marked with the directions letter N. तो मोस्टली आपको जब मिलेंगे इस तरह से मैप मिलेंगे तो उनमें सिर्फ नॉर्थ की डायरेक्शन आपको मार्क मिलेगी, बाकी आपको समझनी होती है ऊपर नॉर्थ है तो इसके जस्ट नीचे क्या होगा, अपोजिट में क्या होगा, साउथ होगा। देन लेफ्ट एंड राइट के अकॉर्डिंग आप ईस्ट वेस्ट वहाँ बता सकते हैं। Which point to the north direction, जो नॉर्थ डायरेक्शन की ओर पॉइंट करेगा। Now consider the map of the small city again, फिर से वो मैप देखना है। Identify the correct and incorrect statement in the below. Identify करना है कौन सा इसमें से सही है कौन सा नहीं है। The market is north to the hospital, क्या मार्केट जो है हॉस्पिटल के नॉर्थ में है। The museum is south east of the bank, museum जो है बैंक के साउथ ईस्ट में है। The railway station is north east of the bank and the lake is north west.
तो अब इनको करते हैं हम चेक। अब हमें जो है यहाँ पर कुछ चीज़ें चेक करनी है कि वो वहाँ पर हैं या फिर नहीं है। तो इसके लिए सबसे इजी क्या रहेगा, आप हमेशा जो है ऐसे प्लस का साइन ड्रॉ कर लें, जैसे यहाँ पर दिया हुआ जिस भी चीज़ का आपको फाइंड आउट करना है। सो, ऊपर क्या रहेगा आपका नॉर्थ, जैसे एक ये साइन हमने ड्रॉ किया यहाँ पर, तो ये आपका ये आपका साइन हो जाएगा। देन ये आपका होगा नॉर्थ साइड, ये नॉर्थ हमेशा ऊपर क्या रहेगा नॉर्थ, ये क्या होगा ईस्ट, वेस्ट और साउथ। अब आपको चीज़ें चेक करनी है कहाँ पर है, कौन सी हैं। सो फर्स्ट जैसे यहाँ पर आपको एक डायरेक्शन दी है, फर्स्ट आपको चेक करना है the market is north to the hospital. तो हॉस्पिटल कहाँ है हमारा यहाँ पर, और मार्केट है यहाँ पर। तो ये बोल रहे हैं कि मार्केट जो है हॉस्पिटल के नॉर्थ में है, तो क्या ये है? नहीं, मार्केट कहाँ है? ये तो साउथ डायरेक्शन थी, तो मार्केट जो है हॉस्पिटल के साउथ में है। तो फर्स्ट वाला आपका हो जाएगा रॉन्ग। देन सेकंड था the museum is south east of the bank. Bank कहाँ है हमारा? ये रहा। और म्यूजियम कहाँ है? ये रहा। तो म्यूजियम भी क्या है? इसके नीचे है। कहाँ है ये? साउथ में है। और इन्होंने क्या बोला कि साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट यानी कि यहाँ पर इस तरह से है, लेकिन यहाँ इस डायरेक्शन में तो नहीं है, वो उसके डायरेक्ट नीचे है। तो ये भी क्या हो गया? गलत। उसके बाद में उन्होंने थर्ड नंबर पे आपको क्या दिया है? थर्ड पे उन्होंने दिया था the railway station is north west to the hospital. तो अब हमारा हॉस्पिटल है यहाँ पर, तो इसके पास जो है हम ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। देन उसके बाद हमें फाइंड आउट करना है क्या जो रेलवे स्टेशन है वो इसके नॉर्थ ईस्ट में है। सो ये हमारा क्या था, नॉर्थ डायरेक्शन होती है, ये south east and west. So north west में है या नहीं, तो क्या ये इस डायरेक्शन में है, क्योंकि इनके जो बीच की डायरेक्शन होती है ये वाला नॉर्थ और वेस्ट, तो ये क्या होता है नॉर्थ वेस्ट। सो ये आपका नॉर्थ वेस्ट में है, सो इसका आंसर हो जाएगा थ्री, यानी कि पहले दोनों आपके गलत थे, थर्ड वाला सही है। फोर्थ है the lake is north west, जो लेक है, ठीक है, so the lake is north east. अब किसके नॉर्थ ईस्ट में है? Sorry north west of the apartment, ये आपके अपार्टमेंट है, ठीक है, ये आपका नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। तो इन्होंने बोला कि वो कहाँ है आपके नॉर्थ वेस्ट में, तो नॉर्थ तो हमारा ऊपर है ये वाला, ठीक है, और ये क्या है आपकी लेक है, ये तो रिवर है, तो ये क्या नॉर्थ वेस्ट में है? सो नो, ये भी क्या हो जाएगा रॉन्ग, ये नॉर्थ वेस्ट में नहीं है, ये साउथ वेस्ट में है, ठीक है। सो इस तरह से आपको देना है इनका आंसर। सो आपके जो क्वेश्चन थे यहाँ पर उनका हमें सबका आंसर्स मिल गए हैं। सो फर्स्ट क्या है, रॉन्ग है, सेकंड भी रॉन्ग था, थर्ड करेक्ट था, and fourth one is also wrong. Next है Take taking your school as the starting point. अब आपको अपने स्कूल को जो एज अ स्टार्टिंग पॉइंट लेना है। Do you know approximately in which cardinal direction your home is located. आपका स्कूल जैसे ये आपका स्कूल है, ठीक है, एंड then आपका घर आपको बताना है। फॉर एग्जांपल आपका घर है यहाँ पर, तो आपको बताना है कि एग्जैक्टली आपका घर जो कौन सी डायरेक्शन में है, ठीक है, कार्डिनल डायरेक्शन यानी कि north east south west. So ये आपका स्कूल है इस तरह से, तो कौन सी डायरेक्शन में हुआ ये, नॉर्थ डायरेक्शन में। अगर दूसरी डायरेक्शन लेकर चलते तो मे बी इस तरह से भी हम जा सकते थे, लेकिन हमें जो है सिर्फ यहाँ पर कार्डिनल डायरेक्शंस बतानी थी। नेक्स्ट आते हैं सिंबल्स। सिंबल्स क्या है? Symbols are another important component of map. Symbol भी बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है आपके मैप के। Our map has small drawing of small drawings of actual building and has and a few other element, but there would not be enough space on the map of a large city or a country to draw well them. अब देखो हमारे जो मैप्स होते हैं जो अगर छोटी जगह के बनाए हैं तो आप इजीली उसमें सारी चीज़ें ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन कई बार जो है बहुत बड़ी, जैसे आपको पूरे कंट्री की एक बनानी है, ठीक है, एक ही मैप बनाना है, पूरे वर्ल्ड का एक मैप बनाना है, तो आप सारी चीज़ें उसके अंदर ड्रॉ नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसके अंदर उतना स्पेस नहीं होता है। इंस्टेड तो इसलिए क्या करते हैं ड्रॉ करने की बजाय a symbol is use to represent this feature. एक सिंबल को यूज़ किया जाता है ये फीचर्स को दिखाने के लिए। Symbols for different kind of building, जैसे अलग-अलग टाइप की बिल्डिंग के लिए अलग-अलग टाइप के सिंबल्स यूज़ किए जाते हैं। For instance a railway station, a school, a post office, इनके लिए अलग सिंबल्स यूज़ किए जाते हैं। For road and railway lines and for natural elements such as river, pond और अ फॉरेस्ट, उनके लिए अलग-अलग सिंबल यूज़ किए जाते हैं। In what way numerous detail can be shown in the limited step, spa-, space available on the, on a map. So यही वो एक तरीका है, इसी तरीके से जो है बहुत सारी डिटेल्स आप एक छोटे से मैप में डाल सकते हैं। To make map, maps more easily understood by a variety of users, map makers use specific symbols. तो मैप यूजर्स क्या करते हैं, एक स्पेसिफिक सिंबल यूज़ करते हैं, यानी कि सबको ईजिली पता चल जाए कि इस सिंबल का मतलब क्या है। Different country use different set of symbols, हर एक कंट्री में अलग-अलग टाइप के सिंबल्स यूज़ किए जाते हैं। The survey of India, a government body, has fixed a set of symbol for maps of India. तो जो, अ, सर्वे ऑफ इंडिया एक गवर्नमेंट बॉडी है जिसने क्या किया था इंडिया में सेट मैप के लिए कि ये सिंबल्स यूज़ करने हैं, उसका एक पूरा सेट बनाया है। और पार्ट ऑफ इंडिया और पार्ट्स ऑफ इंडिया के लिए भी, मतलब कहीं भी अगर आप, अ, कोई भी मैप बना रहे हैं किसी भी जगह का, तो आपको वो सिंबल्स को यूज़ करना है। A small selection of them is shown in figure 1.2 on page 12. तो पेज 12 नेक्स्ट पेज पे वो दिखाया भी हुआ है।
अब साथ में आपको क्या करना है, एक रफ जो है, draw a rough map of your locality, of your village, आपके आसपास के एरिया का या गांव का एक रफ स्केच आपको बनाना है, इंक्लूडिंग योर होम, जिसमें आपका घर भी हो, स्कूल भी हो, and few other important landmarks, और दूसरे लैंडमार्क्स भी हो। Show the cardinal direction and use a few of the symbol shown in the figure 1.2 on page number 12। अब ये वाले सिंबल्स भी आपको यूज़ करते हुए बनाने हैं। फॉर एग्जांपल रेलवे लाइन है, अब रेलवे लाइन में भी अलग-अलग होता है, बोर्ड, बोर्ड गैस होता है, मीटर गोज होता है, रेलवे स्टेशन होता है। देखो रेलवे स्टेशन के ये, लिए ये लगा दिया, बोर्ड गोज के लिए ये लगाया है और मीटर के लिए ये है। रोड्स के लिए ये मेटल वाले हैं, ये अनमेटल वाले रोड्स हैं। बाउंड्री के लिए इंटरनेशनल बाउंड्री, इंटरनेशनल है तो ये है, स्टेट बाउंड्री है तो ये है, और डिस्ट्रिक्ट के लिए ये वाले साइन है। तो मतलब जैसे ही आपके साइन आएंगे तो मतलब ये क्या है, डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री है, ये इंटरनेशनल बाउंड्रीज हैं। रिवर, रिवर के लिए इस तरह से सिंबल बना दिया। ये क्या है, वेल के लिए हो गया, ये कोई टैंक है उसके लिए, कैनल हो गया, ब्रिज हो गया। तो ईजिली इनको समझकर कोई भी देख सकता है कि किसके बारे में बात हो रही है। ये टेम्पल, देन ये चर्च के लिए है, ये मुशाक के लिए और ये छतरी के लिए है। पोस्ट ऑफिस पीओ लिख दिया, पोस्ट एंड टेलीग्राफ के लिए पीटीओ लिख दिया, एंड पुलिस स्टेशन के लिए पीएस। तो इस तरह के सिंबल जब लगे होंगे तो हम इजीली पहचान जाएंगे ना कि कौन सी जगह है, कहाँ पर है। सेटलमेंट ये हो गया, यानी कुछ चल रहा है यहाँ पर। ग्रेव वार्ड के लिए इन्होंने ये बना दिया, सॉरी ग्रेव यार्ड के लिए। देन ट्रीज़ के लिए ये सिंबल है और ग्रास के लिए ये। तो इससे आपको अब एक मैप बनाना है जिसमें आपको ये यूज़ भी करना है। सो, अब उन्होंने बोला है कि आपको एक मैप ड्रॉ करना है जिसमें जो उन्होंने नीचे सारी वो दी थी, अलग-अलग सिंबल्स दिए थे, उन सिंबल्स को यूज़ करके, ठीक है। सो जैसे ट्रीज़ के लिए सिंबल दिए, स्कूल का लिए दिया था, ये मुशाक के लिए हो गया, ये पीओ, पीओ का मतलब क्या था वहाँ पे, पोस्ट ऑफिस, ये रिवर हो गई, लेक हो गई, ये आपका क्या हो गया, रोड है, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, रेलवे स्टेशन हो गया, और ये किस लिए था, ब्रिज के लिए था, ठीक है, और ये आपका चर्च हो गया। और यहाँ पर देखो ये भी उन्होंने बताया था ना किस लिए है, ये मेन रोड हो गया, मेटलिक हो गया, ये नॉन मेटलिक वाला हो गया, ठीक है। इस तरह से सारी चीज़ें आपको क्या करनी है वहाँ पर, मतलब जितना आप वो सिंबल्स के अकॉर्डिंग यूज़ करके अपना बना पाएँ उतना आपको यहाँ पर बनाना है, ठीक है। यहाँ पर देखो इन्होंने स्केल भी दे दिया कि यहाँ पर अगर आप स्केल से मेजर कर रहे हो वो वन सेंटीमीटर आ रहा है, लेकिन जब आप ग्राउंड पे चलोगे तो वो कितना हो जाएगा, वन किलोमीटर हो जाएगा। सो इस तरह से जो जो चीज़ें उन्होंने मैप में ड्रॉ करने के लिए बोली हैं, जैसे बोलिए सिंबल के अकॉर्डिंग बोली हैं, तो वैसे आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे आर एस, आर एस का मतलब क्या है, रेलवे स्टेशन, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें उन्होंने वो मैप के अकॉर्डिंग यहाँ पर बता दी हैं। सब, सब यूज़ भी नहीं करना था, जितना आप यूज़ कर सकते हो उतनी आप यूज़ करें। सो, आज हम करेंगे यहीं तक, कल जो है हम इसका नेक्स्ट करने वाले हैं जिसमें आपको मैप के बारे में बताएंगे और ग्लोब के बारे में बताएंगे कि अर्थ को जो है ग्लोब पे किस तरह से लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड के साथ डिस्प्ले किया गया है या दिखाया गया है। सो, इसके साथ ही अब यहाँ तक के जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी हम कर लेते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर what is a map एक मैप होता क्या है? So a map is a visual representation of a large area like a city country और a continent that is drawn on a flat surface तो क्या होता है? विजुअल रिप्रेजेंटेशन होता है, यानी कि आपको विजुअली आप उन सब चीज़ों को दिख, देख सकते हैं जिस भी जगह का वो मैप होता है। फॉर एग्जांपल किसी एरिया का हो सकता है सिटी का हो सकता है कंट्री का या कॉन्टिनेंट का हो सकता है। और ये कैसा होता है? एक फ्लैट सरफेस पे बना होता है। It shows the location of different places landmarks and other features इसमें क्या क्या होती है? लोकेशन दिखाई होती है अलग अलग प्लेस की लैंडमार्क और बाकी के फीचर्स इसमें दिखाए जाते हैं। एक तो ये आंसर है, दूसरा आंसर आपका बन सकता है, अगर आप नॉर्मली करना चाहें। So a map is a visual drawing of a large area on a smaller scale कि विजुअल मैप क्या होता है? एक बहुत बड़े एरिया का छोटे से पेपर पे या छोटी सी जगह पर विजुअल ड्राइंग की जाती है। It help us locate various places features and landmarks और ये हमारी हेल्प करता है अलग अलग प्लेसेस को फीचर्स को और लैंडमार्क को ढूँढने में। Now what are the types of maps तो अभी हमने अपनी बुक में जो पढ़ा है, उसके according three types of maps हैं, लेकिन यहाँ पर एक और अलग से दिया गया है so four types of map यहाँ पर हो जाएँगे। So there are four main types of map first is physical map political map thematic map और चौथा है thomographic sorry topographic map so topographic map क्या है, ये सब इसमें अभी हम पढ़ने वाले हैं। Each map serves a different purpose जितने भी मैप यहाँ फोर टाइप के बताए हैं, सबका अलग अलग पर्पज होता है। फ़र्स्ट है shows natural features like river mountains and lake जो फ़िज़िकल मैप है, उसमें आपको क्या क्या दिखाई जाएँगे? जो रिवर्स हैं माउंटेन्स है लेक है स्पेशली उनके लिए होता है, उस मैप में आपको ये सब चीज़ें दिखेंगी। जैसे कि ये रहा। यहाँ पर देखो आपको हिमालय यानी कि जो माउंटेन है वो दिखा दिया। यहाँ सारी रिवर रिवर गंगा, यमुना, ये देखो चंबल, नर्मदा, ताप्ती तो सारी रिवर्स और जो माउंटेन वहाँ पर हैं, ये इन्होंने यहाँ दिखा दिए हैं। देन आता है आपका पॉलिटिकल मैप। पॉलिटिकल मैप क्या होता है? Display country and states boundaries, cities and capital. इसमें आपको कंट्री शो करेंगे, स्टेट की बाउंड्रीज शो होंगी एंड सिटीज़ एंड कैपिटल्स। ये देखो जैसे यहाँ पर है, ये आपका क्या हो गया, पूरी बाउंड्री हो गई आपकी कंट्री की। दूसरी कंट्रीज साइड में हमें दिखाई दे रही हैं और भी जो आपकी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, जैसे ये हो गया बांग्लादेश में हमारे सब, ठीक है। देन उसके बाद आपको सारी स्टेट्स दिखाई दे रही है, सारी स्टेट्स की बाउंड्री आप देख सकते हो, जैसे कि राजस्थान की बाउंड्री है, उसकी कैपिटल कौन सी है, जयपुर है, मध्य प्रदेश का भोपाल है, उत्तर प्रदेश की लखनऊ है। तो हर एक स्टेट के साथ उसकी जो है क्या दिया हुआ है यहाँ पर, कैपिटल दी हुई है। सो और स्टेट और यूटी बाउंड्री जो भी यूनियन टेरिटरीज वगैरह वो सब हैं। अब इन्होंने देखो ये साइन बनाए हैं, ठीक है, सिंबल होते हैं ना, हमने पढ़े थे सिंबल होते हैं। सो ये वाला जो साइन है किसके लिए है, इंटरनेशनल बाउंड्री के लिए है। ये वाले किसके लिए है, स्टेट बाउंड्री के लिए है। ये वाला क्या है, कंट्री की कैपिटल है, और ये क्या है, वो स्टेट है, ठीक है। जैसे अब देखो बेंगलोर यहाँ पर लिखा है तो ये क्या है, एक स्टेट है।
अब यहाँ हम देखते हैं, जैसे कि ये देखो, ये वाली बाउंड्री आपको दिखाई दे रही है, कितनी डार्क है थोड़ी सी। सो ये किसके लिए थी? इंटरनेशनल बाउंड्री हो गई। और जो स्टेट्स के बीच की बाउंड्री है वो आप देखोगे कि वाइट कलर की है। तो ये क्या हो गया यहाँ पर, उनका मीन्स ये स्टेट की बाउंड्री है। अब कैपिटल, इंडिया की कैपिटल कौन सी है? दिल्ली। तो दिल्ली का ये देखो यहाँ पर कलर कौन सा है, जो उन्होंने वहाँ पर सिंबल दिया है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ यूज़ किया है। नेक्स्ट आता है thematic maps. So focus on a specific topic. अगर जब आप एक किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर फोकस करते हैं लाइक पॉपुलेशन, क्लाइमेट और एग्रीकल्चर, उनसे रिलेटेड जो मैप होते हैं उन्हें हम बोलते हैं थिएमेटिक। जैसे यहाँ पर हमने दो मैप लिए हैं, ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो गया, या राजमा बनाया जाता है, सॉरी राजमा उगाया जाता है सबसे ज़्यादा, यहाँ राजमा है, वाइट लोबिया, बासमती, मूंग दाल, मसूर दाल, राइस, मिलेट्स, मेज, ग्राम, पीजन पीस, यहाँ भी राइस है, अरहर दाल, जवार, सोना मसूरी, pony rice, kolam rice, millets. तो देखो इस जो मैप है इसमें क्या दिया गया है, इसमें क्या दिया है, सिर्फ जो वहाँ पर एग्रीकल्चर के टाइम पे जो पल्सेस वहाँ पर सीरियल्स या पल्सेस जो उगाए जाते हैं एग्रीकल्चर में, उनके बारे में इस मैप में, इस मैप में कहीं भी आपको स्टेट का नाम, कैपिटल या फिर जैसे हमने फिजिकल माउंटेन वगैरह कुछ भी नहीं दिख रहा है, सिर्फ वो जगहें दिख रही हैं और उनके ऊपर क्या है बनाए हुए हैं फिगर की वहाँ पर कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा उगती है, ठीक है। सेम इसी तरह से अब यहाँ क्या है, ये एक फेस्टिवल के बारे में बात की गई है। ये फेस्टिवल हर जगह मनाया जाता है लेकिन इसका नाम अलग-अलग होता है। तो हर जगह देखो इस फेस्टिवल के बारे में इसका नाम अलग-अलग यहाँ पर लिख दिया है कि किस जगह पर इसको किस नाम से मनाया जाता है। तो कहीं भी आप देख सकते हैं कि किसी भी स्टेट कैपिटल या किसी बाउंड्री वगैरह कुछ नहीं दिया है, यहाँ पर सिर्फ एक, अ, जो इंटरनेशनल बाउंड्री है वो बना दी गई है, देन जहाँ पर इसको जिस नाम से बनाया जाता है वो नाम यहाँ पर लिख दिया है। तो ये आपके कौन से होते हैं, थिएमेटिक्स मैप। अब आते हैं टोपोग्राफिक मैप्स। तो ये क्या होते हैं, highlight elevations changes and landform using contour lines. इसमें क्या होता है, जो चेंज हो रहे हैं लैंडफॉर्म में या फिर एलिवेशंस में, तो उनके जो चेंजेस हैं उनको इसमें शो किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट लाइन के साथ। जैसे कि ये देखो यहाँ पर आपको बहुत सारी लाइंस दिखाई देंगी, ठीक है, ये देखो यहाँ पर अलग से है। तो ये सब जो चेंजेस होते हैं, हम देखो ये लाइन का या फिर ये एरिया का बताया हुआ है कि ये ज़ीरो से फिफ्टी तक यहाँ है, फिफ्टी से टू फिफ्टी, then to fifty से वन थाउजेंड मीटर। तो जो भी चेंजेस होते हैं वो यहाँ पर इस तरह से दिखाए जाते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं, टोपोग्राफिक। सो टोपोग्राफिक मैप हो गया। अब देखो नीचे एक और मैप दिया है, ये भी क्या है, अलग अलग लाइन से इनको दिखाया कि ये हिल्स का है, यहाँ भी हिल दिखाई है, लोअर विलेज हो गया, हर एक चीज़ यहाँ दिखाई जाती है। इन्हें हम बोलते हैं टोपोग्राफिक, ठीक है, जो भी चेंज हो रहा होता है या जो भी चीज़ें हैं। नेक्स्ट है what are the component of a map. एक मैप के कंपोनेंट्स क्या होते हैं। So the component of a map are title, title, then legends, scale, compass rose and grid, which help in understanding the map better, जो हमारी उस मैप को समझने में बहुत हेल्प करते हैं। फर्स्ट है टाइटल में, टाइटल में क्या होता है, tell us what the map is about, कि वो मैप किसके लिए है। तो सबसे पहले अगर आप अभी आपने हमने ये जो मैप्स पढ़े हैं तो उनमें देखो आपने देखा होगा कि उनमें क्या दिया हुआ आपको अभी दिखाते हैं, जैसे यहाँ देखो, ठीक है, लिखा हुआ है ना क्या है। अब जब भी आप कोई मैप देखेंगे तो उसका टाइटल हमेशा होता है। अब देखो इसमें लिखा हुआ है ना टाइटल क्या है, India state and union territories, ठीक है। तो इसी तरह आपको हमेशा टाइटल दिए हुए मिलेंगे, ठीक है, कि वो मैप किससे रिलेटेड है, किसके बारे में है, क्या है क्या नहीं है। सो वो हो गया आपका टाइटल। देन उसके बाद क्या आता है, लेजेंड या की। की क्या होती है, explain the symbols using on the map. अभी हमने पीछे देखा था जो फिजिकल मैप था, सॉरी हाँ पॉलिटिकल मैप जो था, उसमें इस तरह का जो ब्लैक कलर का डॉट बना था वो किसके लिए था, स्टेट्स के लिए था, ठीक है, स्टेट्स एंड कैपिटल के लिए। एंड जो डार्क लाइन थी वो किसके लिए थी, इंटरनेशनल बाउंड्री की थी। और जो वाइट कलर की लाइन थी वो किसके लिए थी, स्टेट बाउंड्रीज थी। तो सिंबल उन्होंने दिए थे। तो इन्हें ही हम क्या बोलते हैं, ये सिंबल्स होते हैं जिन्हें हम लेजेंड या की बोलते हैं, जो हमें मैप को समझने में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है स्केल। स्केल क्या है, shows the relationship between map distance and real world distance. अब आप जब भी कोई मैप देखेंगे तो वहाँ पर लिखा होगा one kilometre, sorry one centimetre is equal to dash kilometre और मीटर, ठीक है। तो जब भी आप मैप देखेंगे तो मैप में क्या होता है, स्केल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ये एक्चुअली ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सो स्केल क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज स्केल में अगर वहाँ पर वन सेंटीमीटर लिखा है तो वो हो सकता है कि आपका, अगर आप ग्राउंड में जाएंगे, ठीक है, तो वो 500 मीटर या किलोमीटर तक भी हो सकता है वो डिस्टेंस। तो स्केल का क्या होता है, वो रिलेशनशिप बताता है हमें कि मैप में जो डिस्टेंस और रियल वर्ल्ड का जो डिस्टेंस है वो हमें स्केल से पता चलता है कि स्केल में अगर इतना है तो हर एक मैप में लिखा होता है कि अगर स्केल में इतना दिखाई दे रहा है, आप मेजर करेंगे इतना आ रहा है, तो रियल वर्ल्ड में इतना डिस्टेंस हो जाएगा। कंपास रोज इंडिकेट डायरेक्शंस, क्योंकि डायरेक्शंस बताती हूँ, डायरेक्शंस बहुत ज़रूरी है मैप के लिए, north south east and west. Then grid. Grid क्या होती है, हमने पढ़ा था कि जो इस तरह की आपके लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड्स बने होते हैं, ये क्या बनाते हैं, ग्रिड्स बनाते हैं, जैसे ग्राफ में होते हैं। और ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं किसी भी प्लेस को लोकेट करने में। अब इन ये जो है डिग्री पे होते हैं सारे के सारे, तो हमें स्पेसिफिकली अगर डिग्री दे दी जाए तो हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सी प्लेस के बारे में बात हो रही है। So help to locate places on the map using lines of latitude and longitude. तो क्या करते हैं, हमारी हेल्प करते हैं प्लेस को लोकेट करने में, कहाँ पर, मैप के ऊपर लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड्स का यूज़ करके। Now what is the use of symbols on the map. अब सिंबल क्या यूज होता है मैप पर? So symbol help represent objects like river, schools और bridge on a map. The legend explains what is symbol means. तो सिंबल्स का यूज़ क्या होता है, सिंबल से हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि किसके बारे में ये बात हो रही है या आगे जाकर हमें कहाँ मुड़ना है, कहाँ जाना है। जैसे अगर मंदिर है तो मंदिर का अलग से बना होता है, स्कूल है तो स्कूल के लिए अलग होता है, हॉस्पिटल के लिए अलग से उन्हें सिंबल बनाया होता है, इस तरह से रेड कलर में आपको प्लस का साइन दिख जाएगा। पुलिस स्टेशन होता है तो पीएस लिखा होता है, पोस्ट ऑफिस है तो पीओ लिखा होता है।
सो, जब भी हम सिंबल देखते हैं तो यहाँ से हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमें कहाँ जाना है, कैसे जाना है। सो, ये जो है हमारी हेल्प करते हैं मैप को ईजिली रीड करने में। नेक्स्ट है what are the cardinal directions and points. तो ये क्या होते हैं? So cardinal directions are north, south, east and west. जो हमारी नॉर्मल डायरेक्शंस है वो क्या है? कार्डिनल डायरेक्शंस है। वाइल इंटरमीडिएट डायरेक्शंस उनके बीच में, ठीक है, हमारा ये प्लस का साइन हमने पहले भी पढ़ा था कि प्लस का साइन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपका ऊपर रहेगा नॉर्थ, नीचे रहेगा साउथ, इधर ईस्ट इधर वेस्ट। अब इनके बीच में भी डायरेक्शंस होती हैं, जैसे यहाँ और यहाँ। अब ये डायरेक्शन कहाँ है? नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, तो नॉर्थ ईस्ट। ये डायरेक्शन कहाँ है? साउथ और ईस्ट के बीच में, तो साउथ ईस्ट। ये वाली कहाँ है? साउथ और वेस्ट के बीच में, तो साउथ वेस्ट। और ये कहाँ है? नॉर्थ और वेस्ट के बीच में ये डायरेक्शन है, तो नॉर्थ वेस्ट। सो इनको हम बोलते हैं इंटरमीडिएट डायरेक्शंस या फिर पॉइंट, जिन्हें हम N E, S E, N W और एस डब्ल्यू से जो है इंडिकेट करते हैं। और ये हमारी हेल्प किस किसमें करते हैं? These help in finding the position of places on a map. किसी भी जगह को हमें फाइंड आउट करना है मैप में कि कौन सी डायरेक्शन में हमें जाना होगा, तो उसमें ये हमारी हेल्प करते हैं। सो कार्डिनल डायरेक्शंस मेन फोर हैं। नॉर्थ एन यूज़ होता है नॉर्थ के लिए, साउथ साउथ के लिए एस यूज़ होगा, ईस्ट ईस्ट के लिए ई यूज़ होगा और वेस्ट वेस्ट के लिए डब्ल्यू यूज़ होगा। Same the points between these are called intermediate directions. इनके बीच में जो पॉइंट्स होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? Intermediate direction, such as north east, क्या पॉइंट यूज होता है? N E. North E, sorry south east S E, north west N W, south west S W. How is distance shown on a map? Map में जो है डिस्टेंस कैसे शो होती है? So distance on a map is shown using the scale. Scale को यूज़ करके आप जो है डिस्टेंस मैप में शो कर सकते हैं। Which tell us tells us how far apart place are in the real world based on the maps measurement. आप जो है मैप का में मेजरमेंट करके फाइंड आउट कर सकते हो कि रियल वर्ल्ड में वो प्लेस जो है यहाँ से कितनी दूर होगी या जहाँ से आपको दूसरी जगह जाना है वहाँ से कितनी दूर हो सकती हैं। Maps are drawn on a smaller scale, क्योंकि मैप्स जो है छोटी सी जगह पर ड्रॉ किए जाते हैं। सो डिस्टेंस इज रिड्यूस, तो इसका मतलब है कि उन्हें छोटा छोटा और उस डिस्टेंस को रिड्यूस करके ड्रॉ करना पड़ता है। द मैप स्केल, जो मैप का स्केल होता है वो हमारी हेल्प करता है convert the distance on the map. Map का जो डिस्टेंस है उसको कन्वर्ट करने में, किसमें कन्वर्ट करने में? रियल वर्ल्ड मेजरमेंट में कन्वर्ट करने में। फॉर एग्जाम्पल अगर मैप पर दिया है one centimetre might represent one kilometre in the real world. अगर मैप में वन सेंटीमीटर लिखा है तो वो किसके इक्वल हो सकता है? वन किलोमीटर के, टू किलोमीटर के या फाइव किलोमीटर के या फाइव हंड्रेड किलोमीटर के इक्वल भी हो सकता है, जैसे हमने ऑलरेडी पहले देखा था।
Now what is a map scale? A map scale shows how to convert maps distance into real world distance either through a linear scale और अ रेशियो स्केल। अब ये क्या होते हैं? अभी हमने पढ़ा कि मैप स्केल का क्या काम है। मैप स्केल का काम है कि मैप स्केल से हम रियल वर्ल्ड में डिस्टेंस ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं कि अगर मैप में इतनी डिस्टेंस है तो रियल वर्ल्ड में हम ग्राउंड पे जाएंगे, उस जगह से दूसरी जगह जाएंगे तो रियलिटी में हमें कितना डिस्टेंस कवर करना है। अब यहाँ पर इन्होंने बोला कि दो टाइप के स्केल होते हैं, लीनियर स्केल और ratio scale. So a map scale tells us the relation between the map size and the actual distance on the ground. Map scale क्या करता है, हमें रिलेशनशिप बताता है कि मैप में जो साइज दिखाई दे रहा है और एक्चुअल डिस्टेंस जो है वो कितनी है। It could be represent in two ways, दो वेज में इनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। हमारे जो अभी हमने सिक्स क्लास में पढ़ रहे हैं उसमें सिर्फ एक ही आ रहा है लीनियर स्केल, ये एक्स्ट्रा है आपके लिए। लीनियर स्केल क्या है? A bar showing how a specific length of the map relates to real world distance की कितनी हो सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे अगर वहाँ पर इजीली लिखा होगा one centimetre is equal to fifty kilometre, या फिर इस तरह से कुछ बना दिया जाएगा जैसे पहले वाले मैप में हमने देखा था कि इस तरह से बना दिया एंड then यहाँ पर लिखा था उन्होंने किलोमीटर और यहाँ लिखा था 500, यानी कि इसको जब आप मेजर करोगे तो ये जितना भी होगा ये 2.5 या 3 सेंटीमीटर के आसपास आता है। सो ये जो है किसके इक्वल हो रहा है, 500 किलोमीटर के है। अगर मैप में 2.5 सेंटीमीटर आप मेजर करते हैं तो रियल वर्ल्ड में वो कितना हो जाएगा, 500 किलोमीटर। तो ये है आपका लीनियर स्केल। रेशियो स्केल में क्या होता है, a ratio like 1 is equal to 1 lakh, meaning 1 unit on the map equal to 1 lakh unit in the reality. यानी कि अगर आप वहाँ पर एक देख रहे हैं तो रियलिटी में वो कितना होगा, 1 लाख के इक्वल होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why do we use maps? तो हम मैप यूज़ क्यों करते हैं? So maps are used for locating places, places को लोकेट करने पर, navigating, studying geographical features and understanding the landscape. Navigate करने के लिए, जियोग्राफिकल फीचर्स को स्टडी करने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए, जो हमारा लैंडस्केप है उसको पूरा अंडरस्टैंड करने के लिए। They are essential for travel, travel के लिए बहुत असेंशियल है, एक्सप्लोरेशन है and learning about the world. और वर्ल्ड को जो है इससे जानने में, वर्ल्ड के बारे में जानने में हमें बहुत हेल्प इससे मिलती है। सो, इसके साथ ही ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं आपके ख़त्म। इसके बाद जो है हम ग्लोब के बारे में पढ़ने वाले हैं जो हम करेंगे कल। And that's all for today. अगर कोई भी डाउट है तो आप बता सकते हैं। Please like, share and subscribe. Thank you.